बिखाती हैं जो अब बहुत जादा ट्रेंड में हैं और वो है ये और ये पर न कापी अच्छा लगता है वो मेंने बाद में जब आप इस दो कि है लेहर वाले दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ कि अच्छे ही होंगे मैं भी अच्छी हूँ मैं ममता मीना स्वागत करती हूँ आपका एक बाद पित से ममता मीना फैमली की चैनल में एक ओड़न में पास ये यलो कलर में है इसमें भी ग्रेईन कलर की ही पाइप इन है इसका जो वर्ख है वो लेहर वाला है ये देखिए लेहर वाला पैटन दिया गया इसमें काम भाई गोटा पत्ती का है भाई स्टिचिंग वाला है लेकिन ही इसमें वो जो अपसे पहले मैंने आपको दिखाईए वो उसमें जो पत्तियां लगाई गई है वो हैंड़ वर्क से तयार है और यह जो है इसमें न मशीन वर्क है यह मशीन वर्क से बना हुआ काम है इसका यह एंड़ वर्क का नहीं है मैं बता हूँ आपको पहले ही तो चारो कॉनर्स पर यह वर्क आएगा लेहर वाला और इस तरीके के इसमें फूल आएंगे इसमें इस तरीके के फूल आएंगे और बीच में यह तीन बत्ति आएगे इस तरीके से इसमें कालर इसका यलो है इसमें भी अगर आपको यह वाला वार्ट करवाना है किसी दूसरे कालर के साथ तो आप बिलकुल करवा सकते हैं और ने के बाद यह कुछ इस तरीके की लगेगी पिर से वही बाद आप रेडी होंगे इसको पहन के अच्छे से तो इसका लुक काफी अच्छा आएगा और जैसे कि सबको पताईए अभी काफी ट्रेंड में हभी है तो एक यह हो गई इसके बाद में आपको एक और दिखाते हो एक यह है मेरे पास औरेंज कलर में इसमें आपको इसका शेड शायद थोड़ा डिफ्रेंट दिख रहा है यह वहां पे यह शायद पिंक कलर की दिख रही है लेकिन यह पिंक कलर की नहीं यह औरेंज कलर में है तो एक यह वाला पेटन है इसमें इस तरीके की लेस आएगी गोटे वाली इस तरीके का इसमें वार्क आएगा इसमें स्टोंस भी लगे हुए है यह भी अभी काफी चल रही है चारो कॉनर्स पर सेम आपको बर्क मिलेगा इस तरीके की फ्लावर्स बीच में आएगे यह वेलवेट का पैब्रिक है ब्लू कलर का उसके चारो तरफ रेड कलर का है उसमें इस तरीके की स्टोंस लगाए हुए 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 तो यह और यह बर्क न कापी अच्छा लगता एं उनके बाद में इवा बसको प्रेस के साथ डालों है ना काफी अच्छा लगेगा इसको भी मैं ओर के दिखा देती हूँ इसका कलर आपको वीडियो में काफी अलग दिख रहा है लेकिन यह ओरेंज कलर है इसमें भी सेम बात है अगर आपको कलर चेंज करवाना है आप बिल्कुल करवा सकते हैं इस तरी के बीच का में आपको दिखाई दिया इस तरीके से इतनी इतनी दूरी पे इसके फ्लार साइंदे यह भी ट्रांस्पेरेंट है यलो वाली मनें दिखाईए वो भी उसी फेब्रिक में है और इनका कपड़ा ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा कुछ करते ही छिक जाएगा अच्छा वाला फेब्रिक है इसका हमें आपको एक और दिखाते हैं जो अब बहुत जादा ट्रेंड में है और वो है यह यह वाला गोटा पत्ती कबर कभी काफी जादा ट्रेंड में है और यह अलग-अलग तरीके की आ रही है यह वोड़निया जैसे आप इसको अगर त्यां से देखेंगे न तो इसमें आपको जो वर्क है वो काफी है डी सा दिखेगा वतलब इसमें गोटा पत्ती का खाफी ज़्यादा यूज किया गया है और इसी में थोड़े कम ठ्राइज में भी आ और अगर आपको थोड़ी कम रेंज वाली लेंगे उसमें आपको flowers फिल्कुई छोटे-छोटे करके देंगे तो अलग इन दोनों में में अलब इनकी prizes जो अलग हैं तो उसके वर्ग में क्या डिफ्रेंज से वो मैंने आपको बता दिया है बाति आप देख सकता है इसका वर्ग काफी finishing के साथ किया गया है वीडियो में कुछ भी चीज हम आपको इधर से भी खाते हैं वीडियो के स्पार से मोबाई के स्पार से वो आपको सेम उस तरीके से नहीं दिख पाती है जितना वो एक्चुल में होती है तो जितना ही आपको दिख रही है यह उससे भी काफी अच्छी लगती है जब इसको हाथ में यहने से पता चलता है कि हाँ इसकी क्वालिटी अच्छी है वही ग्रीन कलर की पाइपिं है पूल मैंने आपको बता दिए इसमें इस तरीके क्या हैंगे इस निखनी दूवी पे इसमें जो सिल्वर वाला गोटा है उसका भी वरक और गोल्डन वाले का दूझा ठीक है मैं आपको इसको ओड़ के दिखा देखते है मुझे यह वाली सबसे इच्छी लगी आज का जो मेरे पास में आज मैंने जो लिया है उसमें और मैं फिर से आपको बता दूं इन मेंसे अगर आप कुछ आपके पास मेरे सर पर डाला हुआ कुछ नहीं आएगा आपके पास जो भी आएगा वो फ्रेश आएगा तो आप उस चीज की टेंशन बिल्कुल ना करें आप यह अभी सबसे ज्यादा यह वाली होड़निया चाहिए चलु रही है तो आपको वीडियो में पिंकिश दिख रहा होगा लें यह पिंक नहीं यह रेड कलर है यह बल्कुल रेड कलर है इसका लुक सबसे प्यारा लगा मैं रेको औरेंज वाली का मुझे बहुत अच्छा लगा तो मुझे यह दोनों ओड़निया परसनली बहुत अच्छी लगी है तो अगर आपको भी इन में से कोई ओड़नी पसंद आ रही है और आपको लेनी है तो आप उससे कॉंटेक्ट कर सकते हैं लहंगो का वीडियो यह है कि हो सकता है मैं इनका एक साथ डालके लहंगो का आपके लिए अलग से बना दूँ या फिर हो सकता है कि मैं इसी में से एडिट करके इसी के साथ इसके मैच होने वाला लहंगा लगा के बता दूँ वो बात की बात है क्यूंकि लहंगे अभी मेरे टाइम लग रहा है बाकि अगर मैं आपको chop से लाके देना चाहती तो वो मैं आज भी दे सकती हूं लेकिन मैं खुझ से तैयार करवाती हूं तो मुझे टाइम लग रहा है, तो लेहंगों का यह है कि लेहंगे हो सकता है, हो सकता है कि लेहंगा लगा के बाद मैं separate video करके डाल या फिर इनको एक साथ डाल सकती हूँ, जैसा भी हो, लेकिन आप देख लीजेगा, अगर आपको अकेली ओडनी चाहिए, वो भी आपको मिल जाएगे, अगर आपको इनके साथ के लेंगा चाहिए, तो वो भी आपको मिल जाएगे, जिस तरीके से आपको ठीक लगे, आप उस से ही वीडियो लाती रहती हूं तो यह सब आपी के लिए था आपी लोगों की डिमार्ड पे था और मैंने आठ महीनों के बाद में अपना चैनल ओपन किया फिर भी आप लोगोंने मेरा साथ दिया उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया और अपना सपोर्ट बनाईए मेरे साथ और अगर आपको कुछ की चाहिए तो आप इंस्टा पे लिएम कर लिएगा पे इस्टा इपे आप लिए निसा मोड़ी को उपना इसे जगा आपको कि वहां पनाने जे कि परनेमल प्सक्राइब लाटो सब्सक्राइब आपको झाल झाल झाल